मुझे याद है 2011 में जब समाजवादी करांती रच चलाया था वो सेप्टेम्बर के महीने में शुरू हुआ था और मुझे फिर एक बार रच चलाने का मौका मिला है इस बार ये समाजवादी पार्टी की विज़यात्रा है समाजवादी विज़यात्रा इसलिए भी कि उत्तर पार्टी जनता पार्टी की सरकार से निरास हुई है उत्तर पार्टी की जनता न्याय चाहती है समाजवादी विज़यरत न्याय के लिए रत चला है समाजवादी विजयरत इसलिए भी चला है कि यहां के लोगों को किसानों के सम्मान की बात हो जितना अन्याय हुआ है आज महिलाओं के साथ समाजवादी विजयरत इसलिए भी कि महिलाओं को मान सम्मान मिले युवा नौजमान उनको बड़े-बड़े सपने दिखाए गए लेकिन इस सरकार ने उनकी नौकरियां छीन ली और लगातार उनके संगर्स के बाद भी नौकरियां और रोजगा नहीं मिल पा रहे हैं इसलिए समाजवादी विजयरत यात्र है इसलिए भी कि नौजमानों का भवे से बैतर हो उद्योग वैपार, मजदूर और छोटी शोड़े दुकंदार भी करोना के समय पर बरवाद हो गए हैं समाजवादी विजयरत इसलिए भी कि उनका कारोबार पुने शुरू हो उनका जीवन में भी बदलाव आए समाजवादी विजयरत हमें उम्मीद है कि जनता का समर्थन मिलेगा और जो लक्ष रखा है समाजवादी पार्टी ने जिस तरह की भारते जनता पार्टी की दिल्ली और लखनू की सरकारें चली हैं हो सकता है आने वाले समय में 400 सीटें भी जनता समाजवादी पार्टी को जिता दे किसानों को बजार में नहीं छोड़ा जा सकता ये तीनों काले कानून किसानों का भविस खतम करने के लिए बने हैं इस दिए तीनों कानून खतम हो और साथी साथ जो घटना होई है लकीमपूर में इतनी दुर्भाग के पूर्ण घटना जितनी निंदा कर सकें वो कम है दुनिया में कहीं ऐसा नहीं हुआ होगा जहां पर किसानों को और जिनको अन्य दाता कहते हैं उन पर गाड़ी चड़ा दी गई हो कार से कुशल दिया गया हो और पहले देश के ग्रह राजमंत्री ने एलान किया हो कि वो जानते नहीं है कि मैं देश का ग्रह राजमंत्री हूँ मैं क्या कर सकता हूँ उसके बाद उनके बेटे, उनके साथी और भादी जिंदा पाड़ी की गार करता गाड़ी लेकर करके निकले जब सभा ख़तम हो गई थी किसानों की उसके बाद उन पर चड़ गई गाड़ी फाइरिंग भी व्यूए फाइरिंग से भी जान गई है इता किसान की तो आखिसान की तो आखिसकी ख्राइरग कौन कर रहा था गाड़ी में कौन-कौन बैठे थे जो लोग पकड़े गए मौकheen लूट के बाद उन्होंने ग्रहे-राजमंत्री का नाम लिया है गेरे राजमंत्री के बेटे का नाम लिया है इससे जादे और का सबूस सरकार को चीए होंगे जब हर चीज सामने है तो सरकार की जिमिदारी बनती है कि न्याय के प्रत भरोसा बढ़े इनको तुरंद जेल भेजना चीए समाजादी पार्टी की मांगती कि सिटिंग जज मॉनिटर करें जाच कोई भी करें लेकिन सिटिंग जज के अंडर जाच होनी चाहिए सरकार ने इतना पुलिस का इंतजाम किया कि कोई विपक्षी नेता पहुँच न सके जब तक हम लोग जाने के तैयारी करते घर के भार बेरिकेडिंग पोलिस आरे एफ सब कुछ लगा दिया आने वाले समय में बहुत जल्दी समाजवादी पार्टी और मैं खुद जाओंगा उनको परिवार से मिलने समाजवादी पार्टी ने संगर्स किया समाजवादी पार्टी सवाल उठा रही है वहीं हम यह जानना चाहते हैं दिल्ली और उत्पदेश की सरकार क्या भाती जनता पार्टी को नहीं पता डीजल कितना महंगा हो गया क्या भाती जनता पार्टी की जानकारी में ने बिजल तो आज गरीब उज्वला के सिलिंडर भरवाप आ रहे हैं तो आकिरकार जमिदार भारत सरकार उत्तपज सरकार भारति जंदबाड़ी की है इसको महंगाई का जवाब देना ही होगा और अगर महंगाई नहीं करेगी यह कम तो इन्हें सत्ता से बाहर जाना पड़ेगा साहजाध पर्टी के अलाइंस को लेकर सवाल मेरा कि चोटी पर्टियां हैं उसे अप अलाइंस के लेकिन राजवर आपसे नाराच चल रहे हैं आपके ही घर से हैं शिवफाल वो आप तर भोषणा नहीं कर पा रहे हैं आप क्या लोग दल से अपचारिक भोशना कब करेंगे चुकि यह कले लगाई जा रही है कि दो युवा पस्चिम उत्रप्रदेश में मिलने जा रहे हैं उत्रप्रदेश के जितने भी छोटे और छेतिर दल हैं उनसे कोशिस होगी समाजादी पार्टी साथ लाए और लगाता चुनाओ तक यह प्रयास रहेगा कि इन दलों को साथ लाकर के चुनाओ रढ़ा जाए पस्चिम उत्रप्रदेश में क्या करेंगा हैं आरेली पहले से समाज़ादी पार्टी का लाइनस है, लोकसभा से लाए इसी तरह महांदाल उसके साथ समाज़ादी पार्टी गठवंदन है चौहान समाज के डॉक्टर संजे उनका एक दल है उनके साथ गड़वन्दन है इसी तरह कोशिश की जाएगी कि उत्तर परदेश के छोटे और छेती दले उनको साथ लाए जाए आज परदान मंतरी मोरी लखनौ में हैं उन्हों परदान मंतरी आवास योजना के तहट लाव मिला है वो आज खुश है और साथ में उन्होंने एक ऐलान किया है कि जो आवास अब आवड़वन्दन होंगे वो किसी महिला के नाम पे होंगे ना कि किसी कैड करिवार में लोगों के नाम कैसे दिखते हैं इस पठाल मिंद्रे के मूफ को उत्तर प्रदेश में चुनाओ है इसलिए चुनाओ के लिए घुष्टना की जा रही है चुनाओ को लेकर के इनको कम से कम जंता के बीच में कहना ची कि पिष्णे घोष्णा पत्में क्या क्या चीजें लागू की है क्या किसानों की आयदो गुनी हो गई डेरी को लेकर के इन्होंने का कि हर जगे हम डेरी को लेकर के मिल्क के कलस्टर्स बनाएंगे कितने clusters बनी हैं, इन्होंने कितने laptop दी हैं, कितना data दीया है, किसानों के लिए अलग से funds बनाने की बात कही गई थी, हमें जानना चाहते हैं कि किसानों की मदद के लिए कितनी धन आपने दिया, जो महंगाई बढ़ गई है, उसके कम करने के लिए क्या फैसा लिया, विजली ए कोई जवाब नहीं है, इसलिए नई घोषना करने की तैयारी में भाते जनता पार्टी है, लेकिन जनता सब जानती है, इस बार चुनाव में भाते जनता पार्टी को करारा जवाब मिलेगा। पानी है, और कितने सोचाले आज सई सलमत गाउं में हैं, उजला को लेकर बहुत परचार किया गया, सरकार ये बताए कितने गरीब दुबारा सिलिंडर भराने जा रहे हैं, वो सिलिंडरों पर सामार रखने हैं, उस सिलिंडरों को स्टूल की तरह यूज़ कर रहे हैं, के चेर्मेन हैं, सबसे ज़्यादा मेयर भारती जिंदा पार्टी के हैं, और सबसे ज़्यादा गंदे अगर कोई हैं, तो शेहर हैं. आप ये confidence के साथ कहा रहे हैं, कि सफा के सरकार आ रहे हैं, और BJP का एक mode of culture है, कि वो आने वाले चुनाओं में अपने candidates का चेहरा बदलती हैं, क्या समाजवादी पार्टी का पायदान होगा इस बार अपने उमिदवारों को टिकर देने का, किन किन लोगों को शामिल करेंग समाजवादी पार्टी की कोशिस होगी, कि जनता की बीच में जो लोग प्रतियासी हैं, उन्हीं को चुनाओं में उतारा जाएं, और लगातार उसके लिए संग्ठन, और लगातार उसके लिए कोशिस चल रही है, समाजवादी पार्टी में बड़े पैमाने पे लोगों न कितनी सीट मिलेंगी इसका भी बहुत जल्दी फैसला हो जाएगा आप पर आरोप लगता है कि आप हमेशा लोगों के दुखी कर जाते हैं सीट बाट में समाजवादी पार्टी के कोशिस होगी कि सभी को साथ लें सभी को संतुष करें और सभी परसंद हो करके चुनाव साथ समाजवादी पार्टी के साथ दल जुड़कर के जनता इसलिए तयार है कि 400 सीटें भारती जनता पार्टी को हराएगी धन्यबाद थैंक्यू